नमस्कार दोस्तों, और स्वागत है आपका हमारे चैनल Arjun Dhanoa Vlogs में। इंडिया में तो भाई सरकारी नौकरी को भाई मिलती है बहुत ज़्यादा इज्जत, और भाई लोग अपनी ज़िंदगी के चार चार पाँच पाँच साल सिर्फ सरकारी नौकरी पाने में ही लगा देते हैं। तो भैया इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Canada की Government Jobs के बारे में। किस टाइप्स की गवर्नमेंट जॉब होती हैं, क्या भाई उनकी सैलरी है, क्या उनको बेनिफिट्स मिलते हैं और क्या प्रोसीजर है Government Jobs पाने का Canada में। तो चलिए भाई करते हैं वीडियो को शुरू। तो भाई Canada में तीन टाइप्स की गवर्नमेंट जॉब होती हैं भाई। सबसे पहली होती है भाई सिटी की गवर्नमेंट जॉब, फिर आ जाती है भाई प्रोविंस की गवर्नमेंट जॉब, और फिर फेडरल या फिर आप जिसे कहते हैं भाई सेंटर की गवर्नमेंट जॉब। तो भाई जो सिटी की गवर्नमेंट जॉब होती है भाई वो सिटी की सिटी पे डिपेंड करती है किस टाइप की हो सकती है। सिटी की मेंटेनेंस के लिए भाई जो जॉब्स होती हैं या फिर भाई सिटी की जो पुलिस होगी, ये सब जॉब्स भाई सिटी की Government Jobs होती हैं। फिर बात करते हैं भाई प्रोविंस की Government Jobs. अल्बर्टा जैसे जहाँ पर भाई बहुत ज़्यादा नेशनल पार्क्स हैं, तो इन सब पार्क्स की मेंटेनेंस के लिए भाई यहाँ पर जॉब्स दी जाती हैं, वो प्रोविंशियल Government Jobs होती हैं। जाती है भाई फेडरल Government Jobs, जो कि हम कह सकते हैं कि देश की सरकार की तरफ से जो Government Jobs होती हैं। तो इसका कुछ एग्जांपल हो जाता है भाई सर्विस Canada, जो आपको भाई सिन नंबर देता है या फिर भाई स्टडी परमिट, ये सब चीज़ें प्रोवाइड करता है। तो ये हो जाती हैं भाई फेडरल Government Jobs. तो भाई अब बात कर लेते हैं इनकी सैलरी की। इनकी सैलरी भी पचास हज़ार डॉलर से साठ हज़ार डॉलर पर ईयर होती है एक एंट्री लेवल सरकारी जॉब की भी। भाई Government Jobs के क्या बेनिफिट्स हैं? तो भाई जो सबसे पहला बेनिफिट है वो है आपको आता है स्पॉन्सर करने में। अगर आप अपनी फैमिली को स्पॉन्सर करना चाहते हैं, जैसे आप अपने ब्रदर को या किसी रिलेटिव को स्पॉन्सर करना चाहते हैं, तो भाई आपको एम्प्लॉयर का बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है और गवर्नमेंट ऑफ Canada से बेटर एम्प्लॉयर तो भाई कोई होगा नहीं। भाई आपके इंश्योरेंसेस कवर्ड होते हैं, आपको जैसे डेंटल अलाउंस मिलता है, आपको आंखों का भी अलाउंस मिलता है। अगर आप चश्मा बनवाना चाहते हैं तो भाई आपको कुछ अलाउंस मिलता है कि आप इतने डॉलर का चश्मा इस इंश्योरेंस से कवर हो जाएगा। आपका डेंटल का भी कुछ अमाउंट इंश्योरेंस में कवर हो जाता है। और भाई हम बात कर लें तो आपको डिसेबिलिटी इंश्योरेंस भी मिलता है कि अगर भाई आपको चोट लग जाती है या फिर आप डिसेबल हो जाते हो तो भाई सैलरी का कुछ परसेंटेज आपको पर मंथ मिलता रहेगा जब तक आपकी जॉब नहीं लग जाती या फिर आप काबिल नहीं हो जाते किसी जॉब के लिए। और फिर बात कर लेते हैं भाई घर लेने के लिए। जब आप भाई घर लेते हो तो आपको एम्प्लॉयर का फिर से बहुत ज़्यादा बड़ा रोल होता है, तो फिर से Canada government बहुत ही अच्छा एम्प्लॉयर है। और भाई आपको R R S P match भी मिलेगा। जितना आप अपने रिटायरमेंट सेविंग्स प्लान में डालोगे उतना ही पैसा गवर्नमेंट मैच करेगी। तो भाई इसमें ये नहीं है कि आप पचास हज़ार डॉलर डाल दोगे और गवर्नमेंट भी पचास हज़ार डॉलर डाल देगी। तो भाई इन अकाउंट्स की एक लिमिट होती है, अगर आप लिमिट के अंडर जितना भी आप पैसा डालोगे उतना ही गवर्नमेंट डालेगी आपकी रिटायरमेंट के लिए। और सिर्फ रिटायरमेंट के लिए आप ये प्लान यूज़ नहीं कर सकते, आप फर्स्ट टाइम होम बाय करते हैं तब भी आप ये प्लान यूज़ कर सकते हैं। तो भाई ये थे कुछ बेनिफिट्स Canadian government नौकरी के। अब भाई बात कर लेते हैं कि डिफरेंस क्या है प्राइवेट नौकरी और सरकारी नौकरी में। तो भाई कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है भाई, जैसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन काम करती है यहाँ पर वैसे ही सरकारी ऑर्गेनाइजेशन भी काम करती है। तो भाई इंडिया में क्या होता है, आपको सरकारी नौकरी मिल गई तो आपकी जॉब सिक्योरिटी तो पक्का है।
पर यहाँ पर ऐसा नहीं है भाई, ऐसे प्राइवेट नौकरी में आपको फायर कर सकते हैं, वैसे ही भाई गवर्नमेंट जॉब में भी आपको इमीडिएटली फायर कर सकते हैं अगर आप अपना काम अच्छे से नहीं करोगे। सरकारी नौकरी जैसे बेनिफिट्स आपको भाई प्राइवेट नौकरी में भी आपको मिल सकते हैं। ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है, बस ये है कि आपको एक अच्छा एम्प्लॉयर मिल जाता है। आपको भाई स्पॉन्सर करना है किसी को या फिर आपको लोन लेना है तो वहाँ पर आपको प्रोसेस ईजी हो जाता है। तो भाई आप पार्ट टाइम भी कर सकते हो ये जॉब, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी कर सकते हो और फुल टाइम भी कर सकते हो। भाई ये नहीं है कि आपको एक शहर में जो सरकारी नौकरी मिलेगी वो हर कहीं मिलेगी। इस चीज़ की शहर को लोड होती है उस हिसाब से भाई सरकारी नौकरी जनरेट की जाती है। तो भाई एग्जाम्पल के लिए हम बात कर लेते हैं वैंकूवर और टोरंटो जैसे शहरों में जहाँ पर भाई बहुत ज़्यादा इमिग्रेंट्स आते हैं और भाई पॉपुलेशन थोड़ी ज़्यादा है, तो भाई यहाँ पर पुलिस ऑफिसर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और बात कर लें भाई इमिग्रेंट्स के लिए इमिग्रेशन ऑफिसर्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। और आपको जैसे सिन नंबर आपने अपडेट कराना है या फिर अपना study permit, work permit update कराना है, तो भाई इस Canada में भाई आपको बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत होती है। तो इन शहरों में भाई ये सब सरकारी नौकरियां होती हैं। वहीं पे हम बात कर लें भाई अल्बर्टा जैसे शहरों की जहाँ पर बहुत ज़्यादा नेशनल पार्क्स हैं, तो भाई इन सब शहरों में आपको इन्वायरमेंट से रिलेटेड जॉब्स मिल जाएंगी, नेशनल पार्क से रिलेटेड सरकारी नौकरियां मिल जाएंगी। तो भाई अब बात कर लेते हैं प्रोसीजर की कि क्या प्रोसीजर है इन नौकरियों को पाने के लिए। तो भाई इंडिया में क्या होता था कि आप किसी स्टेशनरी वाले की शॉप पे जाते थे, वहाँ पर आप फॉर्म फिल करके उसे मेल करते थे या फिर उसी को सबमिट करा देते थे। तो भाई यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर सब कुछ ऑनलाइन है और आपको ट्रांसपेरेंसी भी मिलेगी, आपको पता होगा कि आपकी एप्लीकेशन की प्रोसेस क्या है। तो भाई आपको गवर्नमेंट जॉब्स अप्लाई करने के लिए जी सी डॉट जॉब्स पे जाना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा। तो भाई जी सी डॉट जॉब्स पे जाएँ और सारी सरकारी नौकरियाँ वहाँ पर आ जाएंगी। तो भाई आपको क्या करना है, फ़िल्टर सेट करना है कि आपकी लोकेशन क्या है, आपकी इंडस्ट्री क्या है और आपकी भाई अवेलेबिलिटी क्या है, कि आप फुल टाइम काम करना चाहते हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम करना चाहते हैं या फिर पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं। भाई आप अपनी सैलरी का भी फ़िल्टर सेट कर सकते हैं। भाई कोई भी जॉब अप्लाई करने के लिए उस पर दबाएं और आपको उस जॉब की फुल डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी कि क्या-क्या उस जॉब्स में आपकी ड्यूटी है, क्या-क्या स्किल सेट चाहिए और आपकी एजुकेशन कितनी होनी चाहिए और जो भी चीज़ें रिक्वायर्ड होंगी डिस्क्रिप्शन में आपको सब कुछ मिल जाएगा। और भाई ये देखकर फिर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको वो जॉब अप्लाई करनी है कि नहीं। भाई डिसाइड करने के बाद जब आप जॉब अप्लाई करते हैं तो भाई आपको ईमेल में पता लग जाता है कि हाँ आपका इंटरव्यू सिलेक्ट हुआ है या फिर आपको रिजेक्ट कर दिया गया उस जॉब एप्लीकेशन से। ये थी भाई Canada की गवर्नमेंट जॉब्स। और किस टॉपिक्स पे आप वीडियो देखना पसंद करेंगे कमेंट करके बताएं। धन्यवाद।